आड़े में चलती है।
हाँ हम लोग रोज रोज दो तीन दिन में लाइव होते हैं न्यूज़ एटीन पे तो नीचे रखो यहाँ हाथ पकड़ो और नीचे पकड़ो और नीचे। तुम्हारा हाथ नहीं दिखना चाहिए ना।
परम पूजनीय आचार्य भगवान श्री विद्यासागर जी महामुनिराज का मंगल विहार सिद्धोदय सिद्धि क्षेत्र नेमावर से अभी जबलपुर की ओर चल रहा है। अभी जो अफवाहें फैलाई जा रही हैं कि आचार्य भगवान अस्वस्थ हो गए, आचार्य भगवान बीमार हो गए, मैं आपको बताना चाहता हूँ, आचार्य भगवान ना अस्वस्थ हैं ना बीमार हैं। ये मौसम साथ नहीं दे रहा, गर्मी ज़्यादा होने से बिहार में कहीं कहीं परेशानियाँ आती हैं। आप जूते चप्पल पहन के चलते हैं तब भी आपको बहुत परेशानियाँ आती हैं, वो तो बिना जूते चप्पल के हैं। और सबसे बड़ी बात है कि आचार्य भगवान के पैर कांच जैसे घिस कर के हो गए। भैयावृत्ति जब करते हैं तो भैयावृत्ति करते करते चौवन साल में उनके जो पैर हैं नीचे वो कांच जैसे हो गए। जब चलते हैं तो उनके यदि पैर के नीचे यदि चावल भी आ जाए तो चावल का निशान बन जाता है। फिर कंकड़ पत्थर के ऊपर चलना बहुत मुसीबत होती है, इसलिए आचार्य भगवान का स्वास्थ्य बिल्कुल ठीक है। बिहार मंगल विहार चल रहा है, प्रतिदिन 11-12 किलोमीटर चल रहे हैं। आचार्य को कोई बीमारी नहीं है, ना उनका हीमोग्लोबिन कम हुआ है, ना उनको हार्ट संबंधी बीमारी है। बस मौसम अनुकूल ना होने से बिहार कभी ज़्यादा हो जाता है, कभी कम हो जाता है। इसलिए सभी लोगों से निवेदन है कि आप अफवाहों पर ध्यान ना देते हुए आचार्य भगवान के स्वास्थ्य की ओर ध्यान दें और मंगल कामना करें कि जल्दी से जल्दी आचार्य भगवान पूर्ण आयु में जाकर के विराजमान हो जाएं और मंगल चातुर्मास की स्थापना 28 तारीख के पहले पहले आचार्य भगवान की पूर्ण आयु आयुर्वेद चिकित्सालय अनुसंधान विद्यापीठ तिलवाड़ा घाट में होगी, जहां पर प्रतिभा स्थली भी है। और आचार्य भगवान अभी इस समय बिल्कुल स्वस्थ हैं और आचार्य भगवान के साथ में चार मुनिराज और हैं। आचार्य भगवान कहते हैं पंच परमेष्टि के पांच पद होते हैं, नमो अरिहंताणम, नमो सिद्धाणम, नमो आर्याणम, नमो वज्रायाणम, नमो लोहित सबसाणम।
हाँ माइक नीचे करो।
तो पांचों पदों के प्रतीक पांच मुनिराज आचार्य श्री के सहित इस समय जबल की ओर, जबलपुर की ओर मंगल विहार कर रहे हैं। आज आचार्य भगवान का करेली से आगमन, करेली चौराहे से आगमन हुआ है और करेली से दो किलोमीटर आगे निकल चुके हैं। कल की आहारचर्या लगभग पाँच किलोमीटर आगे होने वाली है। आप सभी से निवेदन है कि जो जितना लाभ ले सकते हैं आप लोग उतना लाभ लें और आचार्य भगवान की स्वास्थ्य संबंधी जो अफवाहें फैलाई जा रही हैं उसको और ध्यान न देते हुए आप आचार्य भगवान को और भगवान के चरणों में जाकर के प्रार्थना करें कि जल्दी से जल्दी चातुर्मास के पहले आचार्य भगवान पहुंच जाएं और चातुर्मास की स्थापना जबलपुर में हो जाए।
लोग नहीं जी लोग अटकलें लगा रही हैं कि स्वास्थ्य को लेकर हृदय संबंधी बातें हो रही हैं।
ब्रह्मचारी सुनील भैया, मैंने बोल दिया पहले हृदय संबंधी आचार्य को कोई भी बीमारी नहीं है। आपको मालूम होगा कि जितने भी रिद्धिधारी मुनिराज होते हैं, तीर्थंकर भगवान होते हैं, केवली भगवान होते हैं, उनके शरीर जो होते हैं पवित्र होते हैं। और आचार्य भगवान का चौवन साल से तपा हुआ शरीर है, पवित्र है, उसमें कोई बीमारियां नहीं है। जिन्होंने ये कहा कि हार्ट संबंधी बीमारी है, हीमोग्लोबिन कम है, ये सब अफवाहें हैं, ना किसी को पता है ना डॉक्टर को पता। डॉक्टर जब भी आते हैं आचार्य की यदि आप नाड़ी देखते हैं वो कहते हैं इससे अच्छी नाड़ी तो किसी दुनिया में किसी की हो नहीं सकती। और आचार्य आचार्य भगवान स्वयं कहते हैं मैं बीमार नहीं हूँ। और अपन को दिख भी रहा है कि जब पचहत्तर साल की उम्र में बारह तेरह किलोमीटर विहार करती इतनी भीषण गर्मी में भी, तो इसका मतलब क्या है, निरोगी काया उनकी है।
रहेगी और आचार्य भगवान की थी, इसलिए जो अफवाहें हैं वो सब गलत हैं। और कुछ बताइए।